एक सवाल है सबसे पहले तो देखो मेरी तरफ से आपको बहुत-बहुत बदाई क्योंकि आप तीनों ने 100 आउट ओफ 100 इसकोर किया है यह बहुत बड़ी बात है हेलो सुमित और हमारे साथ एक और बच्चा वी है जिसका नाम है क्रिष्णा तो सुमित कितना पर्सेंटेज आया आपका क्लास थेंट में 93 परसेंट है और हमारे साथ अभी अभी जॉइन हो गये हैं और सुमित जैसा मैंने देखा आपके मैट्स भी कितने हैं खुद से बतान है और क्रिष्णा आपके कितने हैं मैट्स में तो उसकी लगता है वाइस में प्रॉब्लम है आप ही बता दीजियो सुमित कि हैं अब तीनों का हंडेड आउट अफंडेड है किसी का स्पीकर खुला हुआ है बंदर लीजेगा आपका तो अभी आप क्रिष्णा बताना कितना कितना स्कोर किया है सारे सब्जेक्ट का अलग अलग बताओगे हमारा हिंदी में 95 हाया है ओके साइंस में 96 है ठीक है ठीक है ओके मैट में 100 बहुत बहुत बढ़िया और तीनों टॉपर भी आप होंगे कैसे त्यारी किया था ठीक है तो सबसे पहले सुमीद बताओगे आप कैसे त्यारी किया था आपने हंडेड और फंडेड की पहले तो इतनी उमीद नहीं थी कहां टेंट में 100 आएगा लाने के लिए बहुत मेहनत करना पड़ता है करना आपके ओपर पुरा विस्वास किया कि हां सर्जब आपने वहादा था कि हम हंडेड आउट आपने बहुत सारे कराय जिसे कि कई स्रीच कराई है अच्छा हो गया एक सवाल होता है बच्चों का कि हम अपना सेलेबस कब तक पूरा कर लिया था तो वैसे कब तक आपने सेलेबस पूरा कर लिया था? कि सर्ड सेलेबस थो आप ही के साथ हुआ experien और यूट्व से था जड़ी या फिर यूट्व से पढ़ाई की है रएंशलेशला स्नद्स हो गया था? बहुत बढ़िया अभी कृष्णा अभी आप से पूछेंगे और सुमित आप अपना माइक बंग कर लेना है तो कृष्णा एक सवाल है सबसे पहले तो देखो मेरी तरफ से आपको बहुत-बहुत बधाई क्योंकि आप तीनों ने हंडेट आउट ओफ हंडेट इसकोर किया है यह बहुत बड़ी बात है और एक स्कूल से तीन बच्चे हंडेट आउट ओफ हंडेट तीनों क्लासमेट मतलब बिलीव नहीं होता है ऐसी चीज़े लेकिन कृष्णा एक सवाल है आपसे सोचा था कभी कि यह हंडेट ओफ हंडेट आएगा इसा कभी नहीं सोचा था तो कै कैसे आए फिर हंडेट आउट ओफ हंडेट साहा हमने लगबग अगस्ट अगस्ट सितंबर के करीम में आपका हमने की यूटूब पर देखा चैनल ओकी उसी से हमने पढ़ना चालू किया फिर मैत में आपने पेपर की टाइम पर भी सवाल करवाया उसमें भी जादतर सवाल आए पेपर में जो आपने कराया उसी वाज़ा से हमारे इतना नंबर आया है मैं अच्छा जैसे कि आपका टोटल परसेंटेज कितना है हमारा 529 579 मार्क्स हैं बहुत बहुत बढ़िया अच्छा जैसे एक बच्चों का छोटा सा सवाल होता है कि मुझे टॉपर बनना है ल अच्छा इसा तो नहीं कि टॉपर बनने के लिए हर सब्जेक्ट में उसी लेवल का होना चाहिए बिल्कुल तो इसी बात पर बताईये कि आपका इंग्लिस में कितना स्कूर है इंग्लिस में और सुमित का और अभिशेक का इस नाइटी सेवन है तीनों का इंग्लिस में भ और सुमित टोटल आपका कितना है तो टोटल फाइवंड़ फिट्टी सेवन या सिक्स्ट पास्टेवन मत पास्ता है ओके वेरी वेरी गुड बेरी गुड और जैसे इनों ने बताया 579 और अभिशेक आप बताईये कैसे त्यारी किया आपने कि अभिशेक का माइक जो है वो बंद है तो अभिशेक आप पताईये कैसे त्यारी किया आपने जी अभिशेक से पूछ रहा हूं मैं अब स्कूल पर नहीं था क्योंकि इसकूल काफी दूर होता था जाने प्रॉब्लम पर जाते थे तो आप से पढ़ते थे आपका पहले तो आपका क्लास आप जोड़ते थे आप से हम कैमरा ओन कर लेजिए कि आपका आप सुमेद और एक चीज और है जैसे आप लोगों ने बताया कि इंग्लिस में आप लोगों ने 97 स्कूर किया वैसे अगर जैसे कोई बड़ा सा पहाड कोई अगर मुझे मिल जाता है तो मुझे छोटे-छोटे पहाड याद नहीं आते अकसर ऐसा होता है बट 97 बहुत है मतलब सपना हो इंग्लिस में कैसे त्यारी कि आपने इंग्लिस में तो बिल्कुल लाग मुझे त्यारी वही मैं उसे जितना वह बताई उतना ही आज बन करकर हम लोग पढ़ लिए और पूरा अच्छा बहुत बहुत बढ़िया और कृष्णा आप बताईये मुझे आपने इंग्लिस कैसे त्यार किया इंग्लिस काम पूरत से मैं जी को भी देते हैं क्योंकि उन्होंने ही आखरी लाश्ट में जो क्लास कराया हमने उसे देखा पेपर के दो दिन दिन पहले बाकि मैं पहले से भी पढ़ रहा था लेकिन मैं ने जो पढ़ाया लाट में वही कुल पेपर में आ गया उसे वासे मेरे इतना नम्बर आ है इंग्लिस में बहुत बढ़िया मतलब अगर हम बात करें तो घ्यानों दे कहीं ने कहीं लोगों की मदद कर रहा है जी सर बिद्ध कर रहा ह जैसे आप जानते हो पांच पांच लाख बच्चे एक एक दिन में पढ़ते थे आपको सभी को पता है लेकिन उसमें से कहीं 40,000-50,000 ऐसे बच्चे है जो 90 को क्रॉस किये हैं तो वह पांच लाख बच्चे भी कर सकते थे लेकिन उन्होंने सही समय पर चुना नहीं है ना औ अभिसेक आप सबसे पहले बताना अभिसेक आप बताईए कि जैसे हमें टॉप करना है इनकेस या किसी स्टुडेंट को टॉप करना है तो उसको हिंदी इंग्लिस क्या हर सब्जेक्ट में बराबर वरीता देनी चाहिए अगर आप देखें तो जो आपका पहले मजबूत होता है तो उसके आप अगर लीफ करते हैं तो जो पहले दूर करना तो मैंने अगर मेरा मानी तो आपके चालना नहीं सुरू से जो गया तो इसी वाज़ा से मेरा इतनी नंबर हुआ है बहुत-बहुत अच्छा स्कूर किय आप लोगों ने चलो भाई बहुत-बहुत बढ़ाई सबसे पहले आप लोगों की और एक बार आप लोग बता दीजे कि आप उत्तर प्रदेश में कहां से हैं और इस्कूल भी क्या आप लोग का से मैं यह सब्सक्राइब करेंगे पूरी कोसिस करेंगे अपनी सब्सक्राइब करेंगे 11 स्टार्ट हो गया है और एप पूरा कंपर किया जाएगा तो मतलब आप लोगों के वीडियोस देखेंगी और बहुत खुस होंगी मतलब जितना तो मुझे खुसी है आप लोगों को खुसी है उससे कहीं जादा मैं को भी खुसी है क्योंकि वह सु इंग्लिस में इसा कुछ किया है हमारे साथ कि बहुत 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 को जी करता है कि इंग्लिस में पास भी हो जाएंगे जब फिसकोल पहुशते थे कि हम इंग्लिस में पास हो पाएंगे कि नहीं वहीं मैम का अख्री क्लाश जो हुआ है उसी वरसे हमारा इंग्लिस में इतना स्कोर आया है था बट लास्त में जो हुआ वो कभी भूली नहीं सकते हैं इक च्वटी सी बात बोलना चाहता हूं अगर आप लोग अगरी है तो बताइयेगा जबर्दस्ती अगरी मत होईएगा जो सच हो वो बताइएगा तो मेरा मानना है क्लवा सच है कि उत्तर प्रदेश बोड में इंग्लिस जो हमारा सब्जेक्ट होता है एक ऐसा पॉसिबल नहीं होता है कि 97, 98 लेकर आओ आप लेकिन मैम के जो पढ़ाने के तरीके हैं वो ऐसे हैं कि बहुत बेसिक लेवल है मतलब बहुत एडवांस में नहीं है कि मैम सारा इंग्लिस में बोल रही है क्या ये बात सच है आप लोगों को वैने मैं से बोला था यह चीजी आप जो भी में चीजे कराना वो बच्यें के लेवल से कराना है ना तो यह बात भी सच है कि मैम ने लेवल से कराया यह बात तो थी चलो भाई बहुत बढ़िया और ऐसे ही आप लोग आगे अपना भविस से अजल करें माबाप का नाम रौसन करें थाइंक यू थाइंक यू सो मच्छ बिल्कुल मिलने आएंगे जरूर ठीक है लौक वेटा ओके भाई टेक्यार सभी को बहुत बहुत बढ़ाई आएंक से वो के बटा